है दोस्तों पढ़ते हैं हम इंडिया ने क्लिकल्चर पर क्या impact होगा हमारा climate होगा घब क्लाइमेट चीन्ज होगा इंडिया ने क्लिकल्चर पर क्या रिपनदे उसका जो जिस्त है दोस्तो यह है कि जब भी climate change होगा तो जो poorest country होंगी वही मारे जाएंगी क्यों poorest country मारे जाएंगी क्योंकि उनका जो economy होती है और agriculture पर depend होती है एकरिकल्चर पर depend होने के साथ उनका बहुत सारी population यह 50% ज्यादा population डबलूइंग कंट्री में और depend होती है रोजी रोजी रोटी के लिए agriculture पर तो जब भी हमारा climate change होगा तो rainfall या तो increase करेगा या तो decrease करेगा ठीक है और अलग-अलग areas में होगा जब rainfall increase और decrease करेगा तो इंडिया की हम बात करें तो इंडिया का agriculture जो है ओ रेनफॉल पर depend करता है मांसून पर करता है अब किसी जगह पे रेनफॉल जल्दी आ गया किसी जगह पे रेनफॉल बाद में आ गया किसी जगह पर ड्रॉट आ गया साइकलोंस आ गया तो यह हमारा जो एकरी कल्चर हमारे रेन फेट डिपेंड है यह हमारा पॉपलेशन को फीड करने के लिए प्रॉपर फूट चाहिए प्रॉपर फूट के लिए हमारा एगरिकल्चर काफी सफिशेंट और काफी आप्टिमम लेवल पर होना चाहिए ओके दूसरी चीज दोसों जी टेंप्रेशर हमारा इंक्रीज करेगा तो हमारा फर्टिलाइजर जाएंगे वर्ट्रोटी बढ़ाने के लिए फटलाइजर भी इंक्रीज करना पड़ेगा इए इन उसका उट करेंगे अमारे ऐब होगी हमारे फासफोरस पूडास करेंगे तो इक आप फटलाइजर ज्यादा सब्सक्राइब दोस्तों हमारा फ्लड स्टॉम और साइकलोन तेही से आने शुरू हो जाएंगे जो कि हमारे काफी सीरियस थ्रेट हो जाएंगे हमारे इकानोमी के लिए जन धन के लिए उनकी खानी काफी यदा बढ़ जाएगी और वाटर प्रव्लम में आपको पता ही यह होती है एरिड और रिजन में तो रिजन पराउलम होती है कि इसके बाद दोस्तों क्यों में हमारा प्रेडिक्टेड है कि टूट दोन तक जो हमारा वेस् इस region में हो ह 되면 rainfall इंक्रीस करेगा लेकिं Central, India में बात करें MP और उंके लगे हुए राजियों बात करें, तो वहां पर, rainfall हमारा decrease करेगा ओके यह हमारा prediction है, और दोस्तों दूसरी problem आए माया को इस से मिलने के साथ क्या होगा कि वह बानी सबस्सिर्ण होगी तो जब सिंग होगी तो थो हमारा सिए वांटर का एप जब कम होती है जब दोनों मिक्स होँगे तो एक भर्यकी वाटर की फर्म में बना देंगे जो कि पानी पीने लाग नहीं रहा जाएगा और काफी यह इस पहली प्रॉब्लम तो इससे हो जाएगी हमारे Coastal अधियास में जो हमारі साधर करने लगेगी हमारे हमाँड ग्राउंड वाटर में उसके बाद दोस्तों ग्रांट वाटर में क्यों दोस्त ग्रांट वाटर की साथ साथ आपके लेक्स में, पॉंड्स में और रिवर्स में जो उनसे सम्मर्ज करती है साथ में, तो वहाँ पे भी हमारा ग्राउंड वाटर में सैलनेटी हो, वहाँ पे भी इक्रीज करने लगेगी, जो हमारा फ्रेस वाटर है, तो यह बहुत बड़ी प्राउलम एक थ्रेट आने के संभवन है, उसके बढ़ जैसे रवाटर में खोः आं के दश्रूब होंगे ड्लेसियर में होने सुरूब होंगे, तो यह बहुत होतों हैं हमारे सिजनल लीवर सैंथ हुनको फीड करती है और पहले तो क्या होंगा कि हमारा इंका latir level increase होगा क्योंकि अब ग्लेसियर वि garbageemत धुए लेकिन जब खतम हो जाएंगा तो हमारा water level decrease कर जाएगा, ओके यह serious threat हो जाएगा हमारे agriculture के लिए और इतनी बड़ी population है इंडिया में, उनको fresh water availability के लिए है, पहली चीज़ से यह problem हो जाएगा, यह 2050 तब होने की संभावना है, उसके दोस्तों rainfall काई region में increase करेगा, काई region में decrease कर होगी, fresh water का pollution होना शुरू हो जाएगा, तो basically इसमें हो गया रहा है, पहली चीज़ एक लिए culture में बहुत जादा problems आ रही है, दूसरा fresh water में आ रही है, और जो अगली problem है, वो हम देखते हैं अगले lectures में,